जय श्री महाकाल सभी स्टूडेंट्स को। मैं राजेंद्र सिंह नागर एक्सीलेंस ट्यूटोरियल उज्जैन के इस यूट्यूब चैनल पर प्रेजेंट टेंस के पार्ट 5 में आप सभी का स्वागत करता हूँ। चलिए आज हम लोग देखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। इसके पहले हम लोगों ने प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस के तीन पार्ट देखे थे, वीडियो में वो टोटल चार हैं और प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस के अंतर्गत हम लोगों ने तीन पार्ट पढ़े थे। आज प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में बात करेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कंटिन्यूअस का मतलब होता है निरंतर, निरंतरता, यानी कोई काम चल रहा है, कोई काम जारी है। और प्रेजेंट मतलब वर्तमान, अर्थात वर्तमान में कोई काम चल रहा है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम दिन दिन भर में ऐसे कई सेंटेंस, ऐसे कई वाक्य, ऐसी कई बातें बोलते हैं कि मैं जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे बारे में ही सोच रहा हूँ, मम्मी खाना बना रही है, पापा ऑफिस जा रहे हैं, लड़के मस्ती कर रहे हैं, चिड़िया चहचहा रही है। ये सारे ही सेंटेंस देखा जाए तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के हैं। अब इसकी पहचान कैसे करेंगे? हिंदी में अगर हम देखें तो इन वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं का उपयोग होता है और सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब के तौर पर इज, एम और आर का यूज़ करते हैं। अब देख लेते हैं कि इज, एम, आर किस किस के साथ आएगी। ये देखिए दोस्तों, ही, शी, इट, नेम और एक वचनकर्ता सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में इज का उपयोग करेंगे और वी, यू, दे प्लूरल या बहुवचनकर्ता के साथ आर का उपयोग करेंगे और आई के साथ एम का उपयोग करेंगे। चलिए इसके कुछ उदाहरण देख लेते हैं, फॉर्मेट देख लेते हैं। सबसे पहले ए मतलब यहाँ पर अफर्मेटिव सेंटेंस देखते हैं। Subject plus is am are plus verb की first form plus I N G plus object. कुछ भी नहीं करना है आपको दोस्तों, जो करता है उसके बाद में सहायक क्रिया लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में I N G लगा देना, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पर मैंने कहा कि राम स्कूल जा रहा है, तो देखिए सब्जेक्ट की जगह क्या लिखेंगे, Ram. Is am are helping verb की जगह पर राम एक नाम है, तो देखिए दोस्तों ये नाम के साथ में क्या आता है, <clears throat> नाम के साथ में इज आता है, तो राम एक नाम है तो राम इज. वर्ब क्या काम कर रहा है, वो जाने का काम कर रहा है, तो इसलिए क्या लगा देंगे, गो। अब गो के साथ में आईएनजी लगा देंगे। कहाँ जा रहा है वो, स्कूल जा रहा है, तो इसके लिए क्या लगा देंगे, टू। याद रखें दोस्तों कि जब हम कभी किसी लक्ष्य तक या किसी मंजिल तक जाते हैं तो हम हमारी एक्टिविटी को उस मंजिल, उस डेस्टिनेशन तक जोड़ने के लिए हम लोग टू का इस्तेमाल करते हैं। Ram is going to school, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम कहेंगे कि लड़के स्कूल जा रहे हैं तो आ जाएगा बॉयज़। सब्जेक्ट की जगह पर, इस सब्जेक्ट की जगह पर क्या आ जाएगा, राम की जगह बॉयज़। अब बॉयज़ मतलब बहुत सारे बॉयज़, बहुवचन करता हो गए, तो देखिए इंग्लिश में उसको प्लूरल बोलते हैं, उसके साथ में क्या लगा देंगे, आर। तो देखिए यहाँ क्या बनेगा, boys are going to school. जब मुझे इसके मना करना है नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो मैं कुछ इस तरीके से is am are helping verb के बाद में नॉट लगा दूँगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G तो ऐसा के ऐसा ही रहेगा। राम स्कूल नहीं जा रहा है का बनेगा Ram is not going to school, ठीक है ना। लड़के क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं तो boys are not playing cricket, है ना। हम इस तरीके से बोल सकते हैं। वे नहीं आ रहे हैं, they are not coming. पापा ऑफिस नहीं जा रहे हैं, papa is not going to office, ठीक है। चलिए देखते हैं अब इसके इंटरोगेटिव, आई मतलब इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक वाक्यों में क्या करते हैं दोस्तों, तो ध्यान रखना जब भी कभी सहायक क्रिया या हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आती है, जैसे यहाँ पर देखिए ये इज एम आर सब्जेक्ट के पहले आए ना, वैसे आप लोग देखेंगे कि लगभग सारे ही सेंटेंस में हम लोग देख रहे हैं कि हेल्पिंग वर्ब जो है, सहायक क्रिया जो है वो सब्जेक्ट के पहले आ रही है। तो ध्यान रखना जहाँ भी सहायक क्रिया सब्जेक्ट के पहले आ जाती है वो क्वेश्चन जो है सिर्फ हाँ या ना में जवाब देने वाले क्वेश्चन होते हैं, उनके जवाब हम सिर्फ हाँ या ना में दे सकते हैं, ठीक है ना। और जो question what, where, who, why, when, whom इस तरीके से पूछे जाते हैं, डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चंस, उनके जवाब हम लोग एक्सप्लेन करके देते हैं, हाँ या नहीं में जवाब नहीं देते हैं। अब मुझे पूछना है क्या राम स्कूल जा रहा है, तो देखिए राम एक नाम है, एक वचन करता है, इसलिए उसके साथ हम इज़ का इस्तेमाल करेंगे, तो वो इज़ हम आगे लगा देंगे। फिर सब्जेक्ट की जगह पर राम, वर्ब क्या है जाने की, उसके बाद में I N G, to school, ऐसा कैसे ही, is Ram going to school, है ना। क्या लड़के क्रिकेट खेल रहे हैं, आर बॉयज प्लेइंग क्रिकेट। क्या पापा ऑफिस जा रहे हैं, is papa going to office. क्या मम्मी खाना बना रही है, इज़ मम्मा या मदर कुकिंग फूड, ठीक है ना। क्या हम पढ़ रहे हैं, आर वी स्टडिंग. क्या मैं पढ़ा रहा हूँ, एम आई टीचिंग. इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं। इंट्रोनेगेटिव में क्या करते हैं दोस्तों, हेल्पिंग वर्ब के बाद में सब्जेक्ट और उसके बाद में नॉट. ध्यान रखना सब्जेक्ट के बाईं तरफ is am are helping verb और सब्जेक्ट के दाईं तरफ नॉट का इस्तेमाल करेंगे, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और I N G तो एज it is रहेगा। सो हम बोल सकते हैं is Ram not going to school, क्या राम स्कूल नहीं जा रहा है, तो इसमें हम कंफर्म करते हैं, ठीक है ना। मतलब किसी चीज़ को अब देखते हैं, उसके बाद में कुछ और एग्जाम्पल्स हम देख लें। क्या लड़के क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, तो देखिए लड़कों के लिए क्या आएगा, आर, क्योंकि बहुत सारे हैं, है ना। बहुवचन के लिए क्या होता है, बहुवचनकर्ता के लिए आर आता है। ये देखिए प्लूरल में आर आएगा, तो फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, are boys not playing cricket, क्या पापा ऑफिस नहीं जा रहे हैं, is papa not going to office. क्या मम्मी खाना नहीं बना रही है, is mama not cooking food. क्या मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, एम आई नॉट टीचिंग. इस तरीके से हम लोग ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को पढ़ते हैं। बड़े ही आसान शब्दों में, बड़े ही आसान भाषा में मैंने आप लोगों को ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ाया। अब आप इस वीडियो को बार-बार देखें, एक बार देखने में काम नहीं हो तो इसे बार-बार देखें और नोट्स बनाकर अच्छे से पढ़ाई करें और रिवीजन करें। तब तक के लिए जय श्री महाकाल सभी स्टूडेंट्स को।